Welcome back clean news. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप एमपी के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम तीन हजार है, उम्मीद करते हैं कि आप इसे पूरा करेंगे। ज्यादातर इंजीनियरिंग कॉलेज नवंबर से शुरू करेंगे ऑनलाइन कक्षाएं। डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन द्वारा काउंसलिंग प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद ही प्रदेश के इंजीनियरिंग कॉलेजेस में कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में प्रवेश के लिए अंतिम कॉलेज लेवल काउंसलिंग चरण पूर्ण हो जाएगा। प्रदेश के सबसे बड़े इंजीनियरिंग संस्थान श्री गोविंद राम सेकसरिया प्रौद्योगिकी एवं विज्ञान संस्थान S G S I T S में आठ नवंबर से रेगुलर कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। हालांकि कक्षाएं ऑनलाइन माध्यम से संचालित की जाएंगी। राज्य निर्वाचन आयुक्त कलेक्टरों से पूछेंगे पंचायत चुनाव की तैयारियों का हाल। मध्य प्रदेश में नवंबर दिसंबर में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराए जा सकते हैं। जिलों में इसकी तैयारियों को लेकर राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह गुरुवार को समीक्षा करेंगे। इसमें वे कलेक्टर से मतदाता सूची, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की उपलब्धता, मतदान केंद्र चुनाव में लगने वाले अधिकारियों कर्मचारियों की पहचान, प्रशिक्षण आदि के विषय में जानकारी लेंगे। उधर शासन स्तर पर भी चुनाव से संबंधित तैयारियां हो चुकी हैं। राज्य शिक्षा सेवा संवर्ग ने अध्यापकों को किया सुविधाओं से वंचित। शासन ने साल 2018 में अध्यापक संवर्ग का राज्य शिक्षा सेवा कैडर में संविलियन किया गया। शिक्षा विभाग में संविलियन, समान पदनाम और सेवा शर्तों की मांगों को लेकर 22 वर्षों से संघर्षरत अध्यापकों को जुलाई 2018 में आशा की किरण जागृत हुई कि राज्य शिक्षा सेवा संवर्ग में शामिल होने के बाद उनकी लंबी समस्याओं का निराकरण हो जाएगा। उनकी वर्षों से नियमित शिक्षक संवर्ग के समान शिक्षा विभाग की सेवा शर्तें एवं सुविधाओं का लाभ प्रदान होने लगेगा। लेकिन जुलाई 2018 से लागू राज्य शिक्षा सेवा संवर्ग में अध्यापक संवर्ग का संविलियन के स्थान पर नियुक्ति मिलने से 20 वर्षों से संघर्षरत अध्यापकों की आशा निराशा में बदल गई। एमपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2020 परीक्षा की डेट कंफर्म्ड। एमपीपीईबी ने जारी किया नया एग्जाम कैलेंडर। एमपीपीईटी ने एमपी पुलिस में 4000 कांस्टेबल भर्ती 2020 और प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 समेत कई प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए नया परीक्षा कैलेंडर जारी किया है। Madhya Pradesh professional examination board परीक्षा कैलेंडर 2021 के अनुसार आरक्षी भर्ती 2020 परीक्षा अब 8 जनवरी 2022 से शुरू होगी। पहले ये परीक्षा अक्टूबर नवंबर 2021 में होने को प्रस्तावित थी। मुख्यमंत्री ने कहा, सरकार और समाज मिलकर गौवंश को बनाए स्वावलंबी। आचार्य श्री विद्यासागर जीवदया गोसेवा सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गौ संरक्षण पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि गौशाला का संचालन अकेले सरकार के वश की बात नहीं, समाज के साथ मिलकर ही ये काम संभव है। गौ माता की हर एक चीज उपयोगी है, इसका यदि सही ढंग से इस्तेमाल किया जाए तो खुद ही गौशाला स्वावलंबी हो जाएगी। उन्होंने बुधवार की शाम को दयोदय में पुरस्कार वितरण कार्यक्रम को संबोधित किया।
अठारह जिलों में अडानी को ट्रांसमिशन का ठेका। सरकारी कंपनी ग्रामीण विद्युतीकरण कॉरपोरेशन ने एमपी में पावर ट्रांसमिशन टू का ठेका 1200 करोड़ रुपए में अडानी समूह को दिया। अगले 35 सालों तक अडानी समूह ट्रांसमिशन लाइन के रखरखाव से लेकर संचालन का काम करेगी। इसके एवज में उसे प्रदेश की वितरण कंपनी से टैरिफ के अनुसार हर साल 250 करोड़ रुपए मिलेंगे। ये पैसा सीधे आम उपभोक्ताओं की जेब से बिजली की दर बढ़ाकर वसूला जाएगा। एक महीने का बिल तेरह रुपए ज्यादा आएगा। बेजोड़ टेक्नोलॉजी का मॉडर्न जंक्शन बनेगा एमपी का पहला पिंक स्टेशन, हबीबगंज से ज्यादा होगा खूबसूरत। मध्य प्रदेश के जबलपुर के रेल यात्रियों को नए साल में नई सौगात मिलने जा रही है। पश्चिम मध्य रेलवे मदन महल को देश के तीसरे पिंक स्टेशन के तौर पर विकसित कर रहा है। ये स्टेशन जनवरी 2022 में बिल्कुल नए लुक में नजर आएगा। मदन महल रेलवे स्टेशन में यात्रियों के लिए सुविधाओं का विस्तार भी होगा। कई आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध होंगी। मदन महल स्टेशन पर अब टर्मिनल की झलक नजर आने लगी है। मध्य प्रदेश में सतासी हजार शिक्षकों की जरूरत, भर्ती कब करेगी सरकार? श्री कमलनाथ ने बताया कि यूनेस्को की state of the education report for India 2021 के अनुसार मध्य प्रदेश में सतासी हजार से अधिक शिक्षकों की आवश्यकता है। इतने अधिक शिक्षकों की कमी के कारण ही आज प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था का स्तर गिरता जा रहा है। मानक अनुसार प्राथमिक शालाओं में 30 विद्यार्थियों पर एक शिक्षक और माध्यमिक शालाओं में 35 विद्यार्थियों पर एक शिक्षक होने की स्थिति में ही विद्यार्थियों की शिक्षा समुचित रूप से हो पाती है। हाईकोर्ट ने कहा, अनुकंपा नियुक्ति के आवेदन को गंभीरता से लें। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने एक याचिका का इस निर्देश के साथ पटाक्षेप कर दिया कि अनुकंपा नियुक्ति के आवेदन को पूर्ण गंभीरता के साथ लिया जाए। ऐसा इसलिए क्योंकि परिवार के मुखिया के न रहने के बाद जिसके कंधे पर परिवार के भरण पोषण की जिम्मेदारी होती है, उसके पास आजीविका का साधन आवश्यक होता है। न्यायमूर्ति विशाल धगट की एकल पीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई। इस दौरान याचिकाकर्ता सिवनी निवासी राम नरेश बर्मन की ओर से अधिवक्ता सचिन पांडे ने पक्ष रखा। एनटीए एप्टीट्यूड टेस्ट से स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल के विद्यार्थियों की परखी जाएगी स्किल। स्कूल, कॉलेज व यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों के स्किल्स को परखने के लिए देश में पहली बार national testing agency national aptitude test होने जा रहा है। इसके लिए पंजीयन कराना होगा। इस परीक्षा के जरिए विद्यार्थियों की नौ अलग अलग दक्षताओं को परखा जाएगा, जिससे छात्र ये पता लगा पाएंगे कि वो किस क्षेत्र के लिए योग्य हैं। एनटीए का मानना है कि टेस्ट के जरिए छात्र अपनी योग्यता को पहचान कर आगे बढ़ पाएंगे। नम त्वचा की वजह से एडिज मच्छर का सॉफ्ट टारगेट बन रहे बच्चे। डेंगू का सबसे आसान शिकार बच्चे बने हैं। मंगलवार को आई रिपोर्ट में एक सौ सड़सठ पॉजिटिव मरीजों में पचानवे बच्चे हैं जिन्हें डेंगू ने शिकार बनाया। सत्तावन फीसदी बच्चे डेंगू की चपेट में आए। बच्चों में डेंगू के कारण प्लेटलेट गिरने की समस्या भी अधिक होती है। डेंगू का मच्छर घर में ही बच्चों को अपना शिकार बनाता है। लार्वा जब घर में पनपता है तो मच्छर वहीं पर पैदा होकर घर में रहने वाले बच्चों को आसानी से अपना शिकार बनाते हैं। बच्चों को शिकार बनाने के पीछे ये भी कहा जाता है कि बच्चों की त्वचा नर्म होती है, जिससे एडिज मच्छर आसानी से बाइट कर लेते हैं।
एमपी उपचुनाव में जबानी जंग तेज, कमलनाथ ने शिवराज पर कसा तंज, नेमावर, खरगोन और नीमच कांड का पाप रात गुजारने से धुलने वाला नहीं। मध्य प्रदेश में उपचुनाव में वोटिंग की तारीख करीब आते ही नेताओं के बीच चुनावी जंग तेज होती दिख रही है। जोबट में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के रात्रि विश्राम पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने तंज कसा। उन्होंने कहा कि रात गुजारने से नेमावर, खरगोन और नीमच के पाप नहीं धुलने वाले। साथ ही उन्होंने इन घटनाओं की जांच सीबीआई से करवाने की मांग की। शिवराज ने जोबट विधानसभा क्षेत्र के कबीर सेठ गांव में गुजारी। एक ईंट नहीं लगाई, कैची लेकर पहुंच गए फीता काटने। कुशीनगर एयरपोर्ट के उद्घाटन पर बिफरे अखिलेश, पूर्व आईएएस ने पूछा अडानी जी कब पहुंच रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार यानी 20 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के कुशीनगर एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। इस दौरान अपने संबोधन में पीएम ने कहा कि इस एयरपोर्ट से न सिर्फ पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा बल्कि किसानों, छोटे उद्यमियों और तमाम दूसरे लोगों को भी फायदा होगा, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। कुशीनगर एयरपोर्ट के उद्घाटन पर सियासत भी शुरू हो गई। समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने आरोप लगाया कि इस एयरपोर्ट के शिलान्यास में बीजेपी ने एक ईंट तक नहीं रखी थी, बस उद्घाटन करने पहुंच गए। रबी की फसलों के लिए एडवाइजरी जारी। रबी फसल की बुआई का समय प्रारंभ होने वाला है। जिले में रबी फसल की बोनी अक्टूबर माह से दिसंबर तक की जाती है। इस समय किसान को दो मुख्य बातों पर ध्यान देना चाहिए, पहला बीज और दूसरा उर्वरक। अगर बीज गुणवत्तापूर्ण है और उर्वरक का प्रयोग समुचित नहीं तो फसल पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए कृषक बंधुओं को ध्यान में रखना चाहिए कि कौन सी खाद कब किस विधि से और कितनी मात्रा में देनी है। मंदसौर में पूर्व विधायक नानालाल पाटीदार का निधन, सीएम शिवराज ने दी श्रद्धांजलि। मंदसौर जिले की सीतामऊ विधानसभा से तीन बार विधायक रहे नानालाल पाटीदार का अठासी वर्ष की उम्र में उनके गृहग्राम गुराड़िया प्रताप में निधन हो गया। बुधवार सुबह उनका अंतिम संस्कार किया गया। नानालाल पाटीदार का जन्म 10 नवंबर 1933 को गुराड़िया प्रताप के किसान परिवार में हुआ। बचपन से ही पढ़ाई में अव्वल रहे। सुवासरा में शिक्षा पूरी करने के बाद शिक्षक बनकर कार्य करने लगे। कर्मचारी और श्रमिकों के लिए नई कलेक्टर रेट, न्यूनतम वेतन का निर्धारण। कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी अविनाश लवानिया ने श्रमायुक्त मध्य प्रदेश शासन इंदौर के आदेशों के परिपालन में जिले के दैनिक वेतन भोगी श्रमिकों और कर्मचारियों के लिए 1 अक्टूबर 21 से 31 मार्च 2022 तक की अवधि के लिए दैनिक वेतन की नई दरें निर्धारित की। इन दरों में परिवर्तनशील महंगाई भत्ता भी सम्मिलित है। अकुशल कर्मचारियों के लिए न्यूनतम मूल वेतन छह हजार पाँच सौ रुपये, इस प्रकार कुल प्रतिमाह आठ हजार आठ सौ रुपये निर्धारित किया गया। राहुल और प्रियंका गांधी पर एमपी के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने उठाए सवाल, कहा देश से कोई सरोकार नहीं। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने सीएम शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों को संबोधित किया। इस दौरान एक बार फिर से वो गांधी परिवार पर हमलावर दिखे। लखीमपुर खीरी कांड पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी और राहुल गांधी ने कश्मीर और छत्तीसगढ़ हिंसा पर कुछ क्यों नहीं कहा। गांधी परिवार का देश की किसी भी समस्या से कोई सरोकार नहीं।
रेल मंत्रालय ने आईआरएसडीसी को बंद करने के दिए आदेश, जोनल रेलवे करेंगे अब स्टेशन का पुनर्विकास। भारतीय रेलवे की ओर से स्टेशन का पुनर्विकास करने की योजना पर काम किया जा रहा है। देश भर के डेढ़ सौ से ज्यादा रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन के रूप में तैयार करने की योजना है। इन स्टेशन का पुनर्विकास नोडल एजेंसी के रूप में भारतीय रेलवे स्टेशन विकास निगम लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। आईआरएसडीसी रेल भूमि विकास प्राधिकरण राइट्स और इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड की एक संयुक्त उद्यम कंपनी है, लेकिन अब रेल मंत्रालय ने इस कंपनी को बंद करने का फैसला किया है। एसबीआई के खाता धारकों के लिए खुशखबरी, घर बैठे बनवाएं किसान क्रेडिट कार्ड, मिलेगा तीन लाख रुपए तक का लोन। किसानों को और सशक्त बनाने के लिए केंद्र सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत किसानों को बहुत कम ब्याज पर तीन से चार लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है। इस लोन की राशि को किसान अपनी खेती में लगा सकता है या बीज खाद जैसी चीजें खरीद सकता है। अगर आपके पास भारतीय स्टेट बैंक का खाता है तो आप घर बैठे ही किसान क्रेडिट कार्ड बनवा सकते हैं। इन कर्मचारियों के लिए आई बुरी खबर, दिवाली पर मिलेगा सिर्फ आधा बोनस। केंद्र सरकार के डाक कर्मचारियों के लिए एक दुखद खबर आ रही है। इस बार उन्हें दिवाली पर आधे का बोनस मिलेगा। वित्त मंत्रालय ने उन्हें 120 दिन का बोनस देने से इनकार कर दिया। मंत्रालय ने कहा कि इस बार डाक विभाग के पात्र कर्मचारियों को सिर्फ 60 दिनों का बोनस दिया जाएगा। भारत सरकार में अवर सचिव अशोक कुमार के मुताबिक डाक विभाग ने एक प्रस्ताव भेजा था कि अराजपत्रित कर्मचारियों को 120 दिन का प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस दिया जाए। हालांकि मंत्रालय ने उस प्रस्ताव को मानने से इनकार कर दिया। दिवाली से पहले केंद्रीय कर्मचारियों की मोदी सरकार फिर बढ़ाएगी सैलरी। दिवाली के पहले केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। केंद्रीय कर्मचारियों को महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में बढ़ोतरी का केंद्र सरकार ऐलान कर सकती है। इससे लाखों केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को फायदा होगा। दिवाली से पहले सरकार महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को बढ़ाकर 28 से इकतीस फीसदी कर सकती है। खाद्य तेल सस्ता करने की मोदी सरकार के उपाय से नहीं मिल रहा उपभोक्ताओं को फायदा, विदेशी कंपनीज को मिल रहा है लाभ। दिवाली से पहले खाद्य तेलों की बढ़ती कीमतों को काबू रखने के लिए मोदी सरकार के द्वारा आयात शुल्क में की गई कटौती का फायदा उपभोक्ताओं को नहीं मिल पा रहा। दिल्ली तेल तिलहन बाजार में सरसों, सोयाबीन, बिनौला और सीपीओ सहित विभिन्न खाद्य तेल तिलहन कीमतों में तेजी रही। बाजार सूत्रों ने कहा कि सरकार ने सीपीओ पर आयात शुल्क में तेरह रुपए किलो के बराबर कमी की, लेकिन उपभोक्ताओं को प्रति किलोग्राम पर मात्र तीन से चार रुपए की राहत मिल रही है। किसानों को फिर मिल सकती है खुशखबरी, दसवीं किश्त की तारीख तय। किसानों को जल्दी एक बार फिर से खुशखबरी मिलेगी। अगर आप पीएम किसान योजना के लाभार्थी हैं तब ये खबर आपके लिए है। दरअसल पीएम किसान योजना के तहत दसवीं किस्त जारी करने की तारीख तय कर दी गई। सरकार की ओर से किस्त ट्रांसफर करने के लिए सभी जरूरी इंतजाम कर दिए गए। सरकार अब तक ग्यारह दशमलव सैंतीस करोड़ किसानों को एक दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ भेज चुकी है। अब केंद्र सरकार पीएम किसान योजना की अगली यानी दसवीं किस्त पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक जारी करने की योजना बना रही है। जिले में एक नवंबर से लॉन्च होगा टूरिज्म प्लान, होशंगाबाद नपा सीएमओ से मांगा स्पष्टीकरण। जिले में किसानों को खाद बीज आदि सुगमता से उपलब्ध हो, किसानों के मुद्दों पर अधिकारी पूरी गंभीरता से कार्य करें। लापरवाही की दशा में संबंधित अधिकारी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये निर्देश कलेक्टर नीरज कुमार सिंह ने समय सीमा की बैठक में कृषि, मार्कफेड, सहकारिता और अन्य संबंधित विभागों के अधिकारियों को दिए।
आईएएस प्रॉपर्टी के ब्यौरे में बारकोड सिस्टम स्कैन करते ही मिलेगी डिटेल। आईएएस अफसरों की प्रॉपर्टी के ब्यौरे में बार कोड सिस्टम को लागू कर दिया गया है। इसके तहत बार कोड को स्कैन करते ही संबंधित आईएएस की पूरी डिटेल मिल जाएगी। इसमें प्रॉपर्टी का ब्यौरा पूरी डिटेल के साथ दिखेगा। दरअसल केंद्रीय मार्मिक मंत्रालय ने प्रॉपर्टी ब्यौरे के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दिया है। साथ ही आईएएस प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंटेशन की ठीक से मॉनिटरिंग करने के लिए बार कोड सिस्टम को अपनाया है। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। आपने अभी तक Clean News MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।